नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है महाभारत की कहानी कई रहस्यों का समागम है इस एक गाता में ऐसी कई घटनाय शामिल है जिने समझना वाकई बहुत मुश्किल है महाभारत में कैई ऐसे योध्धा या पात्र रहे जिनका जीवन उनके पूर जनम के क्रत्यों पर आधारित रहा है जैसे भीष्न पिता महा पांच वस्वों में से एक थे द्रोबदी को अपने पिछले जनम में की गई मांग के रूप में पांच पत्यों की पत्नी बनना पड़ा कर्ण अपने पूर जनम में राक्सस थे ऐसे ही अनेक पात्रों के बीच एक और पात्र थे धरत्रास्ट जो जनमान्ध थे लेकिन जब उन्हें यह पता चला कि उनकी पत्नी गांधारी को सो संतानों को जनम देने का आशीश है तो उनके अंधेपन का दुख मिट गया द्रत्रास्ट के सो पुत्र और एक पुत्री हुई कुरु छेत्र में उनके सो पुत्र मारे गए जिनका शंबंध उनके पिछले जनम से था महा भारत युद्ध समाप्त होने पर द्रत्रास्ट ने भगवान स्री कृष्ण से पूछा प्रभू में अंधा पैदा हुआ था मेरे सो पुत्र मारे गए भगवान मैंने ऐसा कौन सा पाप किया है जिसका दंड मुझे मिल रहा है आपने अर्जुन से कहा था जो हो रहा है वह कर्मो का फल है मेरे अंधे होने का और सो पुत्रों के मारे जाने के पीछे क्या कारण है किर्कयों मुझे बताईए भगवान स्री किष्ण ने कहा महाराज दरत्रास्ट आपने उचित ही सुना था कर्मो का फल भोगना ही पड़ता है उससे किसी को छूट नहीं है राजा और समर्थवान लोगों को कर्मो का दंड विशेस रूप से भोगना पड़ता है इस वर उन्हें शमर्थवान बनाते हैं तो उनसे ज़्यादा जिम्मेदार होने की आशा रखते हैं महाराज आप इस जनम में विराजा हैं पूर जनम में विराजा थे पर आपने कैई पाप कर्म किये हैं ध्रत्रास्ट आधीर हो गए वह बोले केशव इस जनम में जो किया है वह मेरे सामने हैं पर पूर जनम का रहसे जानने का उत्सुख हूँ किर्पया वह रहसे खोले ऐसा पाप कौन सा था जो में अंधा भी हुआ और सोप पुतर भी गवाएं भगवान स्री किष्ट ने धरतराष्ट को पूर जनम की कहानी बताना प्रारम किया और बोले महराज पिछले जनम में भी आप एक राजा थे आपके राजा में एक तपस्वी ब्रहमण रहते थे ब्रहम्मन के पास हंसो का जोड़ा था जिसके चार बच्चे थे ब्रहम्मन को उन हंसो से अपने संतान के जैसे लगाओ था एक बार ब्रहम्मन को तीर्थ इस्थान पर जाना था लेकिन हंसो की चिंता में वै जा नहीं पहा रहा था उसने अपनी चिंता एक साधू को बताई साधू ने कहा हे ब्रहमन तीर्थ में हंसो को बादक बताकर हंसो का अगला जनम खराब क्यों करते हो राजा प्रजा पालक होता है तुम और तुम्हारे हंस दोनों उनकी प्रजा हो हंसो को राजा के सरक्षन में रखकर तीर्थ को जाओ ब्रहमन को यह बाद जम गई वह आपके पास आया अपनी सारी परेशानी कह सुनाई आपने ब्रहमन के तीर्थ के लोट आने तक हंसो की रक्षा का दाईत तु स्विकार कट लिया ब्रहमन हंस और उसके बच्चो को आपके पास रखकर तीर्थ चला गया और हंस आपके महल के तालाप में ही पलने लगे काफी समय के बाद एक दिन आप अपने महल के बाग में घूम रहे थे तभी आपकी नजर हंसो पर पड़ गई आपने सोचा सभी जीवों का मास खाया है पर हंस का मास आजसक नहीं खाया इसका स्वाद आखिर कैसा होता होगा आपने हंस के दो बच्चे बून कर खा लिये उसका स्वाद आपको अच्छा लग गया हंस के एक एक करके सो बच्चे हुए आप सब को खाते चले गए अतहे हंस का जोड़ा संतान हीन होकर दुख से मर गया कैई साल बाद वह ब्रह्मन तीर थियातरा से लोटा और आपके पास आया आपने ब्रह्मन से कह दिया कि हंस बिमार होकर मर गए ब्रह्मन ने आपकी बात मान ली और विलाप करते हुए घर चला गया महराज आपने तीर थियातरा पर गए उस व्यक्ति के साथ विश्वास गात किया जिसने आप पर विश्वास किया जिव्या के लालच में पढ़कर हंसों के सो बच्चे भून कर खा गए जो आपके पास आश्ट्रे के लिए आये थे इन गोहर का पाप का आपको दंड मिला है जैसे आपने जिव्या के लालच में हंस के सो बच्चे मारे वैसे ही आपके सो पुत्र हुए और लालच में पढ़कर मारे गए जिसने आप पर आँख मूंद कर भरोसा किया अपने पूर जन्म के कर्मों के फल सरूप दरत रास्ट ना सिर्फ जन्मांद रहे बल्कि वो अपने समस्त कुल के विनाश का कारण भी बने आज के लिए बस इतना ही यह अध्याय आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हो तो पेज लाइक कीजिए और यूट्यूब पर देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शोर करिए और आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है पर दोस्तों के साथ जुड़ सकते हैं